जय श्री कृष्णा। मैं अंशु शर्मा दिशा चैनल की ओर से आप सबका स्वागत करती हूँ। आपने ये महसूस किया होगा कि हम कहीं भी रहें, कुछ काम करते रहें, किसी के साथ बैठे हों या हम खाली भी बैठे हैं, तो हमारा मन कहीं ना कहीं एक ही जगह जाके वो केंद्रित हो जाता है। या तो हम अपने बच्चे के बारे में सोचने लगते हैं, या हमारा मन हमेशा हमारे अपने बारे में ही लगा रहता है, या हमारे पैसों की चिंता हमें सताती रहती है। तो ऐसा क्यों होता है? हमारा मन बार-बार किसी एक जगह पर जाकर ही क्यों केंद्रित हो जाता है? हमारे मन का कारक चंद्रमा होता है। चंद्रमा के प्रभाव के कारण ही हमारा मन किसी एक विशेष जगह पर जाकर ही स्थिर हो जाता है। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें, जिससे आगे भी आप हमसे जुड़े रहें। कुंडली के जो सभी ग्रह होते हैं, जो 9 ग्रह होते हैं, वो किसी ना किसी चीज़ के कारक होते हैं। जैसे कि सूर्य आत्मा का कारक है, मन का कारक चंद्रमा होता है, बल का कारक मंगल होता है। तो इस तरह हमारे सारे जीवन की जो भी परिस्थितियां हैं, जो भी हमारे गुण हैं, हमारी विशेषताएं हैं, उनका पता हम ग्रहों की स्थिति के आधार पर लगा सकते हैं। आज हम बात करेंगे कि चंद्रमा कुंडली में हमारे जो 12 घर होते हैं, कुंडली के जो 12 स्थान होते हैं, उनमें किस जगह पे चंद्रमा अगर होता है तो वो हमारे मन पे किस तरह का प्रभाव डालता है। अगर चंद्रमा आपके पहले भाव में स्थित है तो आपका मन हमेशा अपने आप में लगा रहेगा, मतलब आप स्वकेंद्रित होंगे। आप कहीं भी रहें, आपका ध्यान अपने ऊपर ही रहता है। किसी भी घटना, किसी भी परिस्थिति में आप अपने आप को उस जगह पर देखते हैं, तो लगातार आपका मन सिर्फ आपके अपने बारे में ही सोचता रहता है। अगर आपका चंद्रमा द्वितीय भाव में स्थित है तो आपको हमेशा धन कमाने की चिंता रहती है, मतलब आपका मन हमेशा उन बातों में इंटरेस्ट लेता है, या आपका मन हर बार वहीं जाके रुक जाता है जहां से आप कुछ आमदनी कर सकें। अगर आपका चंद्रमा तृतीय भाव में स्थित है तो आपका मन हमेशा पराक्रम में लगा रहेगा, मतलब आप हमेशा ये सोचते रहेंगे कि मैं क्या काम कर सकता हूँ या मुझे कौन सा काम करना है। अब वो काम किसी भी तरह का हो सकता है, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि उस काम से आपको अर्निंग ही हो, लेकिन आप ये भी सोच सकते हैं कि मैं फटाफट अपना ये काम पहले ख़त्म कर लूँ या मैं आज ये काम अपना फिनिश करूँगा। तो वो कहीं पे भी रहे, पिक्चर भी देख रहे होते हैं, लेकिन उनका ध्यान कहाँ लगा रहता है कि अभी मुझे ये काम करना है, अभी मुझे ये काम करना है। तो अगर तीसरे स्थान पर जिसका चंद्रमा होता है, उनका मन हमेशा अपने पराक्रम पर लगा रहता है।
अगर चौथे घर में चंद्रमा है तो ऐसे व्यक्तियों का मन हमेशा अपने परिवार पर केंद्रित रहता है। मतलब कि वो कोई भी अच्छी चीज़ देखें या कहीं पे घूमने गए हैं तो उनको सबसे पहले क्या मन में ख्याल आता है कि मैं अपने परिवार वालों को यहाँ साथ लाता तो अच्छा होता। अगर वो कुछ अच्छा खा रहे होते हैं तो उनको क्या मन में लगता है कि मैं अपनी फैमिली के लिए शायद ये कर पाता। तो चौथे स्थान पर अगर चंद्रमा है तो ऐसे व्यक्तियों का ध्यान हमेशा अपने परिवार में, अपने घर में लगा रहता है। अगर आपका चंद्रमा पांचवें स्थान पर है तो आपका मन हमेशा लक्ष्य प्राप्ति के ऊपर लगा रहेगा, या आप ये सोचते रहेंगे कि मुझे ये शिक्षा प्राप्त करके ये लक्ष्य को प्राप्त करना है, तो इसलिए आपका ध्यान हमेशा अपने लक्ष्य पर रहता है। अगर आपका चंद्रमा छठे स्थान पर है तो आपका मन हमेशा चिंतित रहता है बीमारियों को लेकर, कर्ज को लेकर, या कि मुझे कोई नुकसान ना हो जाए, मतलब किसी ना किसी क्षति को लेकर आपका मन वहाँ पर लगा रहता है। आप कुछ भी खाएंगे तो आपको ये लगता है कि इसको खाने से मैं बीमार तो नहीं हो जाऊंगा, या ये खाने से मेरे को कोई एलर्जी तो नहीं हो जाएगी। तो इस तरह से जिनका चंद्रमा छठे स्थान पर होता है वो हमेशा अपने रोगों, ऋण की या कष्ट की चिंता करते रहते हैं। जिनका चंद्रमा सप्तम भाव में होता है वो हमेशा विपरीत लिंग के प्रति अपने मन में विचार करते रहते हैं, या वो अपने जीवन साथी के बारे में सोचते रहते हैं, या ऐसे लोग अपने रोज की आमदनी या ऐसे जिनसे वो रोज मिल रहे हैं या मिलते हैं उनके बारे में उनका मन हमेशा वहीं जाकर केंद्रित हो जाता है। अब जिनका चंद्रमा अष्टम भाव में होता है उनका मन हमेशा किसी गहरी खोज में लगा रहता है। मतलब वो किसी भी चीज़ को अगर देखते हैं तो उनका हमेशा ध्यान कहाँ जाता है, गहराई में जाता है, और इसलिए उनका मन हमेशा हर चीज़ को जानने में, हर चीज़ की तह तक जाने में उनका मन लगा रहता है। अगर चंद्रमा नौवें स्थान पे है तो ऐसे व्यक्तियों को हमेशा अपने रीति रिवाज, अपनी परंपराओं और अपने जो उनकी घर की जो नीतियाँ होती हैं, जो घर के नियम होते हैं, उनके ऊपर हमेशा उनका मन केंद्रित होता है। अगर 10वें भाव में चंद्रमा है, अगर दशम भाव में चंद्रमा है तो ऐसे व्यक्तियों को हमेशा अपनी पोजीशन, अपना स्टेटस और अपना कर्म, मतलब कि मैं ऐसा क्या काम करूं जिससे मुझे मान प्रतिष्ठा मिले, मेरा समाज में सम्मान हो, ऐसी बातों में उनका मन हमेशा केंद्रित होता है। चंद्रमा अगर 11वें भाव में हो तो व्यक्ति को हमेशा अपने मित्रों की चिंता रहती है, उसका ध्यान हमेशा अपने सहयोगियों पर, अपने मित्रों पर केंद्रित होता है और अपनी इच्छाओं पर केंद्रित होता है। मतलब वो कोई भी चीज़ अगर देखते हैं तो उनको ऐसा लगता है कि ये मेरे मित्र के पास भी होती तो अच्छा होता, या मैं इसे ले लूँ, या वो अपनी कोई भी सलाह है वो सबसे पहले अपने मित्रों के साथ शेयर करते हैं। तो उनका मन हमेशा अपने मित्रों पर केंद्रित होता है। और अगर 12वें भाव में चंद्रमा होता है तो ऐसे व्यक्तियों का मन हमेशा दूर रहने के लिए करता है, मतलब कि उनको सभी से एक दूरी की चिंता रहती है हमेशा। चाहे वो ये सोचें कि मैं इनसे दूर हो जाऊंगा तो क्या होगा, या वो ये सोचें कि ये मेरे से दूर चले गए तो मैं कैसे रहूँगा। मतलब कि विरक्ति की ओर हमेशा वो सोचते रहते हैं, विरक्ति के बारे में, लोगों से दूर होने के बारे में, या अपने खर्च के बारे में सोचते रहते हैं। मतलब किसी ना किसी तरीके से जैसे उनकी आय उनसे दूर हो रही है, खर्च करते हैं हम तो मतलब हमारा जो कमाया हुआ धन है वो हमसे दूर हो रहा है। तो किसी भी चीज़ की दूरी का एहसास ऐसे लोगों के मन में हमेशा बना रहता है। इस प्रकार आज हमने जाना कि चंद्रमा हमारे मन का कारक होता है, वो कैसे हमारे मन को प्रभावित करता है, और किसी की भी कुंडली को देखकर हम चंद्रमा की स्थिति को देखकर ये जान सकते हैं कि इस व्यक्ति का मन किस जगह पर केंद्रित होता है। आगे भी अन्य ग्रहों के प्रभाव हमारी कुंडली पर किस तरह पड़ते हैं, इस बारे में हम आपको जानकारी देते रहेंगे। इसके लिए आप हमसे जुड़े रहें। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा।